ब्राह्मण जो होता है ना, अकेला ब्राह्मण जो होता है ना, वो अपने आप में एक व्यवस्था होता है। ब्राह्मणों का नोट भी नहीं चाहिए, वोट भी नहीं चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि आदिवासी हिंदू नहीं है और Rss के जो लोग हैं वो आदिवासियों को हिंदू बनाने में लगे हुए हैं। इस देश में सिर्फ युवाओं का, छात्र नौजवानों का सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है। वर्तमान का जो युवा है वो मिसगाइडेड मिसाइल है। अगर हिंदुत्व मजबूत होगा तो हिंदुत्व का ठेकेदार मजबूत होगा।
हम आपको एक अजीम शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं जो कि पूरे राष्ट्रीय स्तर पर एक बहुजन राजनीति का एक अहम चेहरा है और उनके पास कई अहम जिम्मेवारियाँ हैं। आपका स्वागत है। आपका थोड़ा सा परिचय हम आपसे ही जानना चाहेंगे।
आ, अभी मेरी जिम्मेदारी जो है वो Bamcef के द्वारा जो छात्र नौजवानों के जो संगठन बनाए गए, भारतीय विद्यार्थी युवा बेरोजगार मोर्चा के राष्ट्रीय प्रभारी के तौर पर मैं अभी कार्यरत हूँ और वर्तमान में अभी उत्तर प्रदेश में हम छात्र नौजवानों का जो संगठन है हमारा उत्तर प्रदेश में करीबन पचहत्तर जिलों में फैला हुआ है। तो उसके उनको जगाने के लिए उनके तैयारी के संदर्भ में हम लोग उत्तर प्रदेश आए हैं। उत्तर प्रदेश में अभी हम लोग बहुजन युवा बेरोजगार सम्मेलन ले रहे हैं। ये पचहत्तर जिला में है, अठारह मंडल में है और हमारी कोशिश है कि आठ हज़ार एक सौ पैंतीस न्याय पंचायत में ये बहुजन युवा बेरोजगार सम्मेलन हो। उसके अंतर्गत अभी पश्चिमांचल के 26 जिलों में ये कार्यक्रम लगे हुए हैं।
आपके हिसाब से जो, क्योंकि आप तमाम जगह पे जा भी रहे हैं और आपका जो पूरा अनुभव है आपके अपने क्षेत्र में, तो बहुजन जो छात्र हैं उनकी बुनियादी क्या समस्या क्या है और उनको किस तरीके से, किस नज़रिए से आप देख रहे हैं?
पहली बात तो हम लोगों को ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो बहुजन शब्द जो हम लोग प्रयोग कर रहे हैं, तो S C, S T, O B C and minority, जिनको मूल निवासी बहुजन समाज कहा गया, जिनकी संख्या ज़्यादा है। अब जिनकी संख्या ज़्यादा होती है ऑब्वियसली उनके वोट ज़्यादा होते हैं। अब जिनके वोट ज़्यादा है तो उस बहुजन समाज में सबसे ज़्यादा युवा जो है, छात्र जो है, नौजवान जो है, तो आज करोड़ों की तादाद में पढ़ लिख कर बाहर आए हैं। एक दौर था कि हमारे समाज को, बहुजन समाज को पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं था। अब संविधान के द्वारा जो अधिकार मिला उसके द्वारा करोड़ों हमारे बच्चे पढ़ लिख कर बाहर आए, लेकिन उनके लिए जो रोजगार उपलब्ध होना चाहिए, जो नौकरियां उपलब्ध होना चाहिए, तो जो शासक जाति के जो लोग हैं, खास करके वो प्लान बनाकर ये काम कर रहे हैं कि इनको रोजगार से प्रतिनिधि से कैसे वंचित किया जाए। तो ये पूरा प्लान किया जा रहा है कि बहुजन युवा बेरोजगारों को इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में उनको प्रतिनिधित्व ना मिले।
किस किस तरह से किया जा रहा है ये?
जैसे प्रतिनिधित्व मतलब विधेयपालिका है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका है, या एवरी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूट, तो उन सभी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूट में संख्या के आधार पर प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। इस देश में सिर्फ युवाओं का, छात्र नौजवानों का सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इसलिए हम लोगों ने प्लान बनाया कि बहुजन युवाओं को, बेरोजगारों को, छात्र नौजवानों को अगर जगाया जाए तो वो अपने हक और अधिकार की लड़ाई लड़ सकते हैं। तो इसलिए पूरे भारत भर में भारतीय युवा मोर्चा, भारतीय बेरोजगार मोर्चा, भारतीय विद्यार्थी मोर्चा पूरे देश भर में हम लोग लगे हुए हैं।
नहीं, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि जैसे आपने 25 राज्यों में अगर लाखों सदस्य सदस्य बना भी दिए हैं, लेकिन राष्ट्रीय विद्यार्थी मोर्चा का मैं इस रूप में कोई आंदोलनात्मक गतिविधि इस जो आपकी डिमांड्स हैं उनको लेकर मैंने अभी तक कोई नहीं देखी है।
जी। जी। पहली बात तो आपका धन्यवाद मैं आपके टीवी चैनल का देना चाहता हूँ कि आप इस बात को जनता तक पहुँचा रहे हैं। ये वर्तमान में जो मीडिया है, ये मीडिया भी बहुजन अनुकूल नहीं है। भारतीय विद्यार्थी मोर्चा के द्वारा बड़े-बड़े आंदोलन हम लोगों ने किए, जैसे तेरह पॉइंट रोस्टर के संदर्भ में, अभी नीट में Obc के लिए जो रिजर्वेशन ख़त्म कर दिया था उसके विरोध में लेकर हम लोगों ने देश भर में आंदोलन किए। देश भर में हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, एनआरसी के विरोध में आंदोलन किए, लेकिन मीडिया जिस प्रकार से ये बातें दिखाना चाहिए उस प्रकार से दिखा नहीं रहा है। देश भर में हम लोग लगे हुए हैं, चाहे जो भी हमारे समाज के विरोध में जो प्रतिदिन कानून बन रहे, किसानों के विरोध में जो तीन कानून बनाए, उनमें भारतीय विद्यार्थी मोर्चा की जो है अहम भूमिका रही कि ये तीन कानून बंद किया जाए।
जैसे कि आप बहुजन राजनीति में जब गिना जाता है कि S C S T O B C minority, तो इसमें जो Obc कम्युनिटी से आने वाले छात्र हैं उन छात्रों की कितनी भूमिका बन पा रही है, क्योंकि उनका जो रुझान है वो इस राजनीति से मुझे अलहदा लगता है, वो कुछ अलग लगता है।
पहली बात तो यह है कि वर्तमान का जो युवा है वो मिसगाइडेड मिसाइल है।
वो चाहे शेड्यूल कास्ट का हो, शेड्यूल ट्राइब का हो या Obc का हो, वो मिसगाइडेड मिसाइल है। और मिसगाइडेड मिसाइल होने की वजह से वो जानबूझकर उनको मिसगाइडेड मिसाइल बनाया गया शासक वर्ग द्वारा, ताकि वो मुख्य धारा में ना आए। अगर मुख्य धारा में आएगा तो सही और गलत का फैसला कर पाएगा, और सही और गलत का फैसला करेगा तो निश्चित रूप से वो जो है अपने हक और अधिकार की लड़ाई लड़ेगा। उसी प्रकार से जो बावन परसेंट जो Obc इतना बड़ा तबका बहुजन समाज में जो माना जाता है, तो वो जो समाज का जो युवा है, उस युवाओं का रूलिंग पार्टी जो है, चाहे वो रूलिंग हो या अपोजिशन हो, भारत में रूलिंग और अपोजिशन एक ही कम्युनिटी के लोग बैठे हुए हैं, अगर उनका इतिहास देखा जाए तो, तो वो सिर्फ मुस्लिमों के विरोध में खास करके बड़े पैमाने पर S C S T O B C युवाओं का इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। भारत में जिस प्रकार से जो लड़ाई चल रही है, खास करके दो प्रकार की लड़ाई चल रही है जो हम देख रहे हैं कि एक है धार्मिक ध्रुवीकरण। धार्मिक ध्रुवीकरण का जो आंदोलन है ये रूलिंग अपोजिशन और थर्ड अपोजिशन के ही लोग चला रहे, चाहे वो कांग्रेस हो, Bjp हो, Rss हो या विश्व हिंदू परिषद हो, ये धार्मिक ध्रुवीकरण का आंदोलन चला रहे। और धार्मिक ध्रुवीकरण में वो हिंदुत्व मजबूत करने की कोशिश करते हैं। अगर हिंदुत्व मजबूत होगा तो हिंदुत्व का ठेकेदार मजबूत होगा, और हिंदुत्व का ठेकेदार अगर मजबूत होगा तो S C S T O B C के जो युवा है उनका सिर्फ इस्तेमाल होगा।
हिंदुत्व का ठेकेदार कौन है आपके हिसाब से?
अब हिंदुत्व का ठेकेदार तो ब्राह्मण के अलावा तो कोई है नहीं। उदाहरण के लिए हम हर बार हमारे कार्यक्रमों में कहते हैं कि चलो अयोध्या में राम मंदिर बना, एक उदाहरण चर्चा में ला रहे हैं ताकि जनता को भी ये बात पता चले। तो क्या उस मंदिर का घंटा बजाने के लिए Obc के बच्चों को वहां पर रखा जाएगा? जितने भी भारत में मंदिर व्यवस्था है, उस सारे मंदिरों के जो महंत है, जो पंडित है, जो वहाँ के दान पेटी के सब लोग जो बैठे हुए हैं, वो सारे के सारे ब्राह्मण लोग हैं। तो भारत में जिस प्रकार से धार्मिक ध्रुवीकरण वो लोग कर रहे हैं, और इसमें सबसे ज्यादा बड़े पैमाने पर Obc के बच्चों का इस्तेमाल किया जा रहा है मुसलमानों के विरोध में। और जब तक ये इस्तेमाल ना किया जाए तब तक कांग्रेस Bjp जो है इस देश पर राज ही नहीं कर सकती। अब हिंदुत्व का जो मामला ब्राह्मण लोग जो चला रहे हैं, अगर ठेकेदार की बात करें तो वो चला रहे हैं, वो सिर्फ इसलिए चला रहे हैं कि भारत में अभी साढ़े तीन परसेंट ब्राह्मण है। संख्या के आधार पर वो देश का शासक क्या किसी ग्राम पंचायत का सदस्य नहीं बन सकता। आज देश पर राज कर रहा है, वो राज करने का ही हथियार है हिंदुत्व।
कि ये S C S T O B C को हिंदुत्व के नाम पर वो धार्मिक ध्रुवीकरण करते हैं और अल्पसंख्य जो ब्राह्मण है वो बहुसंख्य बन जाता है।
आप एक ट्राइबल एरिया से आपका बिलोंग करते हैं, तो जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, लेकिन एक आध जगह पे मैं ये देख रहा हूँ एक हिंदुत्व का अभियान चल रहा है, तो वहाँ पर आप आपका क्या अनुभव है?
जी। देश भर में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के 16 जजमेंट है और वो 16 जजमेंट ये कहते हैं कि आदिवासी हिंदू नहीं है, आदिवासी को हिंदू कोड भी लागू नहीं है, आदिवासियों को मैरिज एक्ट लागू, हिंदू मैरिज एक्ट लागू नहीं है, शारदा एक्ट लागू नहीं है।
हम्म।
स्पष्ट रूप से सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया। अब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तो बड़ी कोर्ट है ही नहीं भारत में। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि आदिवासी हिंदू नहीं है और Rss के जो लोग हैं वो आदिवासियों को हिंदू बनाने में लगे हुए हैं। अब डॉक्टर मोहन भागवत जी जो है, खास करके आपको दर्शकों को भी मैं बताना चाहता हूँ आपके कि मोहन भागवत जो है वो महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिला के और डॉक्टरेट व्यक्ति हैं, तो शायद ज्ञानी व्यक्ति तो होगा ही, तो उनको तो समझ होनी चाहिए कि जब सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि आदिवासी हिंदू नहीं है और ये आदिवासियों को हिंदू बनाने में लगे हुए हैं, तो इससे डॉक्टर मोहन भागवत जी का ज्ञान जो है ना वो समझ में आ रहा है। तो इस बात को जो है थोड़ा ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। तो आदिवासी हिंदू नहीं है, लेकिन बड़े पैमाने पर आदिवासियों को हिंदू बनाने का कार्यक्रम पूरे देश भर में चल रहा है।
हम्म।
अब संविधान कह रहा है कि आदिवासी की जमीन गैर आदिवासी नहीं खरीद सकता, मतलब जब तक आदिवासी आदिवासी है तब तक खरीद नहीं सकता, तो फिर क्या किया जाए?
हम्म। हम्म।
तो आदिवासियों की पहचान खत्म किया जाए। और पहचान खत्म करने के लिए जो हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट कह रहा है आदिवासी हिंदू नहीं है, फिर भी Rss वाले उनको हिंदू बनाने का कार्यक्रम कर रहे हैं ताकि वो हिंदू बन जाए। और जैसे हिंदू बनेगा तो पहचान खत्म होगी। पहचान खत्म होने का मतलब है वो गैर आदिवासी बन जाना। ये हिंदू बनाने का मामला गैर आदिवासी बनाने का मामला है और इसलिए ये अभियान वो लोग चला रहे हैं पूरे देश भर में आदिवासियों में।
अच्छा, नहीं, आदिवासी पहचान को खत्म किए बगैर भी तो कारपोरेट सेक्टर वहाँ पर मौजूद है।
बिल्कुल मौजूद है।
हम्म।
उसके लिए उन्होंने दूसरा फार्मूला लाया,
हम्म।
दूसरा फार्मूला लाया और उस फार्मूला का नाम है विस्थापन। नेशनल कॉरिडोर के नाम पर, धरन प्रकल्प के नाम पर, नदी प्रकल्प के नाम पर, टाइगर प्रोजेक्ट के नाम पर आ, ऐसे अभी गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति बिठाई, तीन हजार करोड़ रुपया खर्चा किया, बहत्तर गांव आदिवासी के वहां से उजाड़े उन्होंने।
हम्म।
तो वो चाहे वो सेज हो या चाहे वो नेशनल कॉरिडोर हो या इस प्रकार के प्रोजेक्ट लाकर आदिवासियों को भगाने का कार्यक्रम कर रहे हैं, पुनर्वसन के नाम पर, विस्थापन के नाम पर, ताकि उस क्षेत्र की समित खनिज संपत्ति जो है वो खनिज संपत्ति लूटा जाए।
आदिवासियों को लेके एक ये जो हम देख रहे हैं कन्फ्लिक्ट जो दिखाई देता है कि आदिवासी क्षेत्र में, क्योंकि पहले से जो ईसाई धर्म के लोगों का पेनिट्रेशन हुआ वहाँ पर और काफ़ी लोग जो है मेरे ख्याल से शायद वो धार्मिक तौर पे उनका रुझान हुआ होगा ऐसा। तो अभी जैसे जो हिंदी बाकी सामान्य बेल्ट में हिंदू मुस्लिम का जो कन्फ्लिक्ट दिखाई देता है, वहाँ पर हिंदू और ईसाई की तरीके से दिखाई देने की बात मैंने देखी है। तो ये कितनी सही है कि वहाँ पर इस तरह की कोई लगता है स्थितियाँ हैं?
देखिए, पहली बात तो मैंने स्पष्ट कह दिया है, खास करके धर्म को लेकर कि आदिवासी जो है वो हिंदू नहीं है। रहा ईसाइयों का मामला, तो निश्चित रूप से आदिवासियों की कला, सभ्यता, संस्कृति ये अन्य धर्म और अन्य जातियों से भी भिन्न है, अलग है।
हम्म।
तो इस इस सेंटेंस में ही सारा मामला आ गया। अब जिस प्रकार से ईसाइयों ने ये शब्द प्रयोग करने के बजाय अगर हम थोड़ा इतिहास देखा जाए तो जिन ब्राह्मणों ने आदिवासियों को शिक्षा से, अधिकारों से वंचित रखा, मतलब हम सभी S C S T O B C को, क्योंकि धर्म ग्रंथ में लिख कर ही रखा ना कि शूद्र अतिशूद्र को पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं होगा, ये लिखा। ये शिक्षा हमको मिली कब? अगर इसका थोड़ा इतिहास अगर आधुनिक भारत में देखा जाए तो जब अंग्रेज भारत में आए तो अंग्रेजों ने 1813 में प्राइमरी स्कूल बनाई, जिसमें क्रांतिवीर बिरसा मुंडा को एजुकेशन मिला, बाबा साहब Ambedkar को शिक्षा मिली, ज्योतिराव फुले को शिक्षा मिली 1813 में। अठारह में अंग्रेजों ने विश्वविद्यालय बनाए, जिसकी प्रेरणा लेकर बाबा साहब Ambedkar विदेश गए। अब मेरा ब्राह्मणों से ये कहना है कि जो ब्राह्मण अभी ईसाई मिशनरी का विरोध कर रहे हैं और आदिवासियों को जो भड़काते रहते हैं ईसाइयों के विरोध में, तो मेरा ब्राह्मणों को ये कहना है कि अंग्रेजों ने भारत में जिन जिन ब्राह्मणों ने यहाँ के S C S T O B C को गुलाम बनाने के लिए सबसे बड़ा हथियार उन्होंने इस्तेमाल किया कि उनको शिक्षा से वंचित किया, ब्राह्मणों ने। अंग्रेजों ने उनको शिक्षा दिया, ज्ञान दिया, विज्ञान से जोड़ने का प्रयास किया। अगर इतना ही अगर ब्राह्मणों को ऐसा लगता है कि ईसाई गलत काम कर रहे हैं, तो ये काम जो है, ये काम तो फिर Rss ने करना चाहिए था, ये काम तो विश्व हिंदू परिषद ने करना चाहिए था कि जिस समाज को हजारों सालों से जंगल की ओर खदेड़ा गया, जो शिक्षा, ज्ञान, विज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान, ट्रांसपोर्टिंग सिस्टम, दूरसंचार साधनों से जिनको दूर रखा गया, जिनके बुद्धि का अभी तक विकास नहीं हुआ, जिनका सिविलाइजेशन नहीं हुआ, वो समाज है आदिवासी समाज। और ये किन की वजह से हुआ? तो ये आर्यों के आक्रमण की वजह से हुआ। नहीं तो भारत में गण व्यवस्था थी और गण व्यवस्था का निर्माण आदिवासियों ने किया था। भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का विकास आदिवासियों ने किया था, आदिवासियों ने नगरों का विकास किया था। हमारे समाज में आदिवासियों में राजे पैदा हुए। तथागत बुद्धा के भी पहले दस हजार साल पहले, आर्य आने के भी पांच हजार साल पहले, हाँ, कोया पुनेम का नाम आपने सुना होगा, जिसे हम कहते हैं पारी कुपार लिंगो,
कोया पुणेम से, हम्म, पारी को पार लेंगे।
यानी बुद्धा के पहले जो अट्ठाईस बुद्ध होके गए उनमें ये बुद्ध थे। तो ये तो ब्राह्मण भारत में आने के पहले हमारे लोगों ने गण व्यवस्था का निर्माण किया था, इतनी मजबूत हमारी संस्कृति थी। ये तो ब्राह्मणों ने खत्म किया, आक्रमण करके खत्म किया। इस वजह से आदिवासियों ने ब्राह्मणों की जो व्यवस्था है, चाहे वो वर्ण व्यवस्था हो, उसका चेहरा देखना पसंद नहीं किया और जंगल की ओर चले गए। बहुजनों की बात तो सभी लोग कहते हैं, बहुजन संगठन निर्माण नहीं हुआ है, देश भर में यह हालात दिखाई दे रहे, चाहे वो बहन जी हो, चाहे वो आ, कोई भी हो।
चंद्रशेखर को आप क्या मानेंगे?
सिर्फ युवाओं का इस्तेमाल होगा। जो चर्चा उत्तर प्रदेश में आ रही है, ऐसा कोई बहुजनों का नेता नहीं वर्तमान में, हम लोगों को छोड़कर कि जिनके पास ब्राह्मण बैठा हुआ नहीं है, ऐसा कोई भी नेता नहीं, चाहे वो मुलायम सिंह जी हो, चाहे वो बहन Mayawati जी हो, चाहे चंद्रशेखर रावण हो, ऐसा कोई नेता नहीं जिनके खेमे में ब्राह्मण बैठा हुआ नहीं है। ब्राह्मण जो होता है ना, अकेला ब्राह्मण जो होता है ना, वो अपने आप में एक व्यवस्था होता है। लोगों को क्या लगता है अकेला ब्राह्मण क्या करेगा? अकेला ब्राह्मण अपने आप ने अपने आप में एक व्यवस्था होता है। पंद्रह साल से मैं काम कर रहा हूँ, दो हज़ार छह से मैं Bamcef का पूर्णकालीन प्रचारक हूँ। Bamcef ने मेरी जिम्मेदारी, जब Bamcef के राष्ट्रीय अध्यक्ष वामन मेश्राम साहब है, और Bamcef के द्वारा विद्यार्थी युवा बेरोजगारों को इकट्ठा करने के लिए देश भर मेरी जिम्मेदारी लगाई गई। मैं पंद्रह साल से काम कर रहा हूँ।
मेश्राम साहब और मुझे गुजरात में नरेंद्र मोदी ने जेल में डाल दिया था। जब मेश्राम साहब के नेतृत्व में जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी परिवर्तन यात्रा निकाली थी तो गुजरात परिवर्तन यात्रा के नेतृत्व की जिम्मेदारी मेरे ऊपर थी। पूरे गुजरात में परिवर्तन यात्रा निकाली, तो उसमें मैं डरा नहीं, तो ऐसे कैसे डरूंगा? ब्राह्मणों को एंट्री ही नहीं है, ब्राह्मणों का नोट भी नहीं चाहिए, वोट भी नहीं चाहिए। जिनकी संख्या साढ़े तीन परसेंट है, जो देश के मूल निवासी नहीं है, उनके नोट और वोट की क्या जरूरत है? ये देश हमारा है, हम यहाँ के मूल निवासी लोग हैं, संख्या में बहुसंख्य है, विभाजित है। क्योंकि ये डॉक्टर बाबा साहब Ambedkar ने कहा, सांप और नेवले की दोस्ती नहीं हो सकती। बाबा साहब Ambedkar ने कहा, बकरी और शेर एक साथ नहीं रह सकते। Kanshiram साहब कहते हैं, एक गिलास दूध में एक बूंद नींबू का डाल दो, दूध फट जाएगा। और हम कहते हैं, गुड़ के ऊपर चीठा बैठ जाए तो वो गुड़ की रक्षा नहीं करेगा, गुड़ को खत्म करेगा। तो इसीलिए मैं युवाओं को, बेरोजगारों को, बहुजन समाज के मैं मैसेज देना चाहता हूं कि हमें इस देश में सामाजिक ध्रुवीकरण का आंदोलन चलाना होगा। और ये आंदोलन वर्तमान में सिर्फ वामन मेश्राम साहब जो है चलाते हुए मुझे नजर आ रहे हैं।
जो आप साढ़े तीन परसेंट ब्राह्मणों की जो बात करते हैं कि वो अपने आप में एक व्यवस्था है और वो उस उनकी कम संख्या होने के बावजूद क्योंकि वो संगठित और व्यवस्थित हैं तो इसलिए पूरे सोसाइटी पे उनका प्रभाव है। अगर मान लीजिए कि आप राजनीतिक तौर पे और तमाम जो भी ढांचा है, लोकतांत्रिक ढांचा है, इसमें आप अपने हिसाब से चीज़ों में संचालन करने लगते हैं तो इन साढ़े तीन ब्राह्मणों, साढ़े तीन परसेंट ब्राह्मणों को आप क्या करेंगे? यूरेशिया भेजने की कोशिश करेंगे या यहीं पे उनके लिए कुछ और व्यवस्था करेंगे?
देखिए, अगर बहुजन समाज बहुजनों के ऊपर राज करेगा तो मजा नहीं आएगा। आएगा?
नहीं तो बहुजन तो बहुत
बहुजन समाज बहुजन समाज के ऊपर राज करेगा तो मजा तो आएगा नहीं। हम लोग जो ब्राह्मण हिंसा के द्वारा शासक बने हुए हैं, हमारे समाज में विभाजन, अज्ञानता फैलाकर शासक, ब्राह्मणों के दो षड्यंत्र है जो राज कर रहे हैं ना, एक है विभाजन और दूसरा है अज्ञानता। विभाजन से हम S C S T O B C minority के लोग एक नहीं हो रहे और अज्ञानता से उनका षड्यंत्र समझ में नहीं आ रहा है। ब्राह्मणों को भगाएंगे नहीं, बस संविधान के ऊपर हंड्रेड परसेंट अमल करेंगे। अब संविधान क्या कहता है? जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। तो ब्राह्मण साढ़े तीन है तो उनको साढ़े तीन देंगे।
ब्राह्मण साढ़े तीन है, उनको साढ़े तीन देंगे।
ये तो लोकतांत्रिक व्यवस्था की बात है, सामाजिक व्यवस्था में आप क्या करेंगे?
हाँ,
जैसे सामाजिक
सामाजिक व्यवस्था में उनके धर्म ग्रंथ ऐसी जगह डालेंगे, निकलेंगे ही नहीं बाहर, ताकि भारत में ऐसी विषमतावादी व्यवस्था ना फैले। और 24 घंटे में निर्णय लेंगे और 72 घंटे में अमल होगा।
कौन से धर्म ग्रंथ?
सारे जो उनके विषमतावादी धर्म ग्रंथ है, पाखंडी धर्म ग्रंथ है, तो जो सामाजिक स्तर पर उन्होंने हजारों साल से जो हम लोगों को मानसिक गुलाम बनाकर रखा, जिस पर वो राज कर रहे हैं और समाज में जो भ्रांतियां फैलाई गई है, तो वो उनके जो धर्म ग्रंथ है, उनके जो पाखंड है, उनके जो कर्मकांड है, हम अभी योजना बना रहे हैं कि ऐसी जगह पर डालेंगे कि निकलेंगे ही नहीं वो।
दो चार का बताइए।
वो सारे धर्म ग्रंथ, सारे कर्मकांड, सारे पाखंड पर पाबंदी। ब्राह्मण संविधान को बदलने की बात क्यों कर रहा है? उसका कारण यही है कि आर्टिकल 13 में बाबा साहब Ambedkar ने ही उनके धर्म ग्रंथ हवा में उड़ा दिए, उनके धर्म ग्रंथों को हवा में उड़ा दिया। हमें अवसर मिलेगा, 24 घंटे में कानून बनेगा। सामाजिक स्तर पर बोल रहे हैं आप, 24 घंटे में कानून बनेगा, 72 घंटे में अमल करेंगे। जो अमल नहीं करेंगे उनके बारे में भी सोचा जाएगा। अमल सबको करना होगा। ऐसे कोई भी विचारधारा का भारत में प्रचार नहीं होगा कि जिससे विषमता फैले। इसलिए मैं विद्यार्थी युवा जो है, छात्र नौजवान जो है बहुजन समाज का, उनको मैं ये मैसेज देता हूं कि सिर्फ 10 साल अगर हम लोग वामन मेश्राम साहब का साथ देते हैं और उनके आंदोलन को मजबूत करते हैं 10 साल, तो जिस छात्र की उम्र 20 साल की है, 10 साल बाद वो 30 का रहेगा। जिनकी उम्र 25 साल की है, 10 साल बाद वो 35 का रहेगा। जिनकी उम्र 30 की है, 10 साल बाद वो 40 का हो जाएगा। बूढ़े भी नहीं होने देंगे। भरी जवानी में हम लोग शासक करती जमात बनने जा रहे हैं। ये अभियान पूरे देश भर में हम लोग चला रहे हैं और ये हम ही लोग कर सकते हैं। हमारे महापुरुषों ने जब आंदोलन शुरू किया, उनकी उम्र तो हमारी उम्र थी। तथागत बुद्धा ने घर छोड़ा, उम्र 29 साल की थी। राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले ने आंदोलन शुरू किया, उम्र 21 साल की। शाहू महाराज ने आंदोलन शुरू किया, उम्र 26 साल की थी। बाबा साहब Ambedkar ने आंदोलन शुरू किया, उम्र 25 साल की थी। भगत सिंह शहीद हुए, उम्र 23 साल। बिरसा मुंडा शहीद हुए, उम्र 25 साल। हमारे उम्र के लोगों ने इस देश में परिवर्तन लाने के लिए काम किया। बेहतर यह है कि इस बहुजन समाज का जो युवा है उसको अब दोस्त और दुश्मन की पहचान होने की जरूरत है कि हमारे दोस्त कौन है, हमारे दुश्मन कौन है। अगर हम लोग सही दिशा में ये जो सामाजिक ध्रुवीकरण का आंदोलन मेश्राम साहब के नेतृत्व में जो देश भर में चल रहा है, इस सामाजिक ध्रुवीकरण में अभी इकट्ठा होने की जरूरत है। इससे भाईचारा पैदा होगा। अगर S C, S T, Obc और minority में अगर भाईचारा बन गया तो शक्ति का निर्माण।